नमस्ते दोस्तों, हिंदी साहित्य की खूबसूरत कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye हिंदी की सुप्रसिद्ध लेखिका सुषमा मुनीन्द्र जी की लिखी हुई कहानी नेह नाते। तो शुरू करें कहानी। 8 नवंबर 2016 आज रात 12 बजे के उपरांत हजार और 500 के नोट नहीं चलेंगे। ज्योति का न बैंक खाता संपन्न है, न घर में नोटों के बंडल रखे हैं। फिर भी टीवी पर आ रही अप्रत्याशित खबर ने उसे चिंतित कर दिया। उसकी चिंता चार बहनों के बाद बड़े अरमान से जन्मे भाई चंद्रमा को लेकर है। ज्योति, फिर कीर्ति, फिर प्रीति, फिर नीति। बाबू को हर बार सदमा लगा। आजी ने हर बार एक दिन का अन्न त्याग किया। दिन भर रोने से अम्मा की आंखें फूल गईं। बिजावर के इस छोटे से घर को एक नर शिशु का इंतजार था। घर की प्रबल इच्छा शक्ति कहें या स्वाभाविक तौर पर चंद्रमा का जन्म होना ही था। ज्योति अतिरेक से भर गई थी। कितना गोरा है चंदा मामा की तरह। बाबू ने पहली बार प्रबलतम भाव से पितृत्व को महसूस किया। तुम बहनों का चंदा मामा, इसका नाम चंद्रमा होगा। चार पुत्रियों का जमावड़ा देख असहिष्णु हो चली अम्मा ने कुलीन स्त्री की तरह व्यवहार किया। चंद्रमा अच्छा नाम है। बधाई गाती आजी ने अनुमोदन किया। घर में उजियारा कर देगा। नोटबंदी का समाचार सुनकर ज्योति इसी चंद्रमा के लिए चिंतित है। आयकर अधिकारी है, बहनों के सम्मुख अपनी पूंजी का खुलासा नहीं करता, लेकिन उसका रहन सहन बताता है कि कितना संपन्न है। बिजावर के छोटे घर में रहते हुए चंद्रमा का स्तर बहनों से परिष्कृत रहता था। अब तो राजा और रंक जैसा फर्क आ गया है। पता नहीं कितना बैंक में रखे होगा, कितना घर में। नोटबंदी की खबर सुनकर बेचारे का रक्तचाप नीचे न सरक जाए। भंगिमा से ही नहीं, चेहरे से भी अमीर जान पड़ती उसकी पत्नी कामाक्षी, जिसका स्लोगन है पैसा लड़ाई की जड़ होता है, अचेत हो गई होगी। ज्योति को चंद्रमा से सेल फोन पर पूछताछ करने की व्याकुलता हुई, पर वो खुलासा नहीं करेगा। सेल पर पूछताछ करना भी नहीं चाहिए। कामाक्षी जरूर कहेगी, चंद्र मेरा इतना रुपया चलन से बाहर हुआ जा रहा है, ज्योति जीजी मंगल मना रही है। टीवी देखकर कर्ण ने ज्योति की व्याकुलता को परखा। धन कुबेरों की टाएं टाएं फिस। माँ, तुम्हारे पास हजार पाँच सौ के कितने नोट हैं? दस पंद्रह होंगे। चंद्र की फिक्र हो रही है। मामा जाने और सर्वश्रेष्ठ का गुमान रखने वाली मामी जाने। कामाक्षी को लेकर कर्ण की ही नहीं, सभी की यही राय है। कामाक्षी ने पहले दूसरे आगमन पर नम्रता दिखाई, फिर संकेत दे दिया, ऐसी दूरी बनाकर चलेगी जब सारे नेह नाते स्वतः निरस्त हो जाएंगे।
चंद्रमा लड़कपन से ही घर में बादशाह बनकर रहा। अम्मा बाबू के अतिरिक्त संरक्षण में मुंहजोर हो गया। बहनों का लिहाज करना या स्थिति पर कुछ सोचना उसे नहीं सिखाया गया। बहुत छोटी आय वाले बाबू उसे भरसक पैसा नहीं दे पाते थे, लेकिन यथासंभव देते थे। पैसे को लेकर उसके भीतर बेफिक्री रहती थी। बहनों को उससे एक किस्म का भय लगता था, लेकिन उसे ममता देती थी। जानती थी अम्मा बाबू के अतिरिक्त संरक्षण का लाभ ले सबकी अवमानना करता है, लेकिन यह उसका सिद्धांत या लक्ष्य नहीं है। अब तो संपन्न ही नहीं, सभ्य भी हो गया है। पैसे को लेकर बेफिक्री आज भी बनी हुई है। जब चंद्रमा की पोस्टिंग समीपवर्ती जनपद में हुई तो ज्योति को लगा था चंद्रमा को मुद्दत से नहीं देखा है। अपने नगर से कुल डेढ़ घंटे की बस यात्रा कर ज्योति उससे उत्साहपूर्वक मिलने गई। चंद्रमा ने नम्र व्यवहार किया था, जबकि कई अंगूठियों वाली उंगलियों को भाल पर रखकर कामाक्षी ने असहमति दिखाई। मैं इस इलाके में नहीं आना चाहती थी। चंद्रमा ने तबादला कैंसिल कराने की कोशिश नहीं की। ज्योति समझ गई, कामाक्षी रिश्तों में ही नहीं, इलाके में भी दूरी चाहती है। सुबह लौट जाऊंगी, कहकर ज्योति ने अपना गुनाह स्वीकार किया, प्रण किया दोबारा गुनाह नहीं करेगी। पर स्थितियां कई बार गुनाह को दोहराने के लिए विवश कर देती हैं। ज्योति के पति मंगलदीन नहीं रहे। ज्योति का सौतेला पुत्र जगत मंगलदीन के सामने ही अलग हो गया था। निम्न औसत गृहस्थी का अल्प धन मंगलदीन की व्याधि और ज्योति की पुत्री के विवाह में लग गया। कर्ण को एमबीए के अच्छे संस्थान में प्रवेश मिल रहा था। फीस के लिए पूरा इंतजाम नहीं हो पा रहा था। काम चलाओ गृहस्थी वाली बहनों से मांगना उन्हें दिक्कत में डालना था। बस द्वारा कुल डेढ़ घंटे की दूरी पर पदस्थ चंद्रमा। अक्सर नहीं, पर चंद्रमा से मोबाइल पर बात होती थी। कुशल क्षेम पूछना एक बात है, अपनी ज़रूरत बताना दूसरी बात। चंद्रमा से लगने वाला एक किस्म का भय ज्योति के भीतर अब भी था। पचास हजार मांगते हुए ज्योति का लहजा कांप रहा था। चंद्रमा ने पैसे को लेकर बेफिक्री दिखाई। आ जाओ जीजी, इतना पैसा मेरे पास हमेशा रहता है। कामाक्षी के दर पर जाते हुए ज्योति को हीनता का बोध हो रहा था। कामाक्षी ने उसे हीन की ही तरह ही देखा। हाँ, चंद्र ने बताया था आप आने वाली हैं। जीजी अचानक कैसे? प्रयोजन बताने के लिए ज्योति ने चंद्रमा को देखा। चंद्रमा नकार में शीश डुला रहा था। ज्योति को संकेत मिला। तुम लोगों को देखने आ गई कामाक्षी, कल सुबह लौट जाऊंगी। कामाक्षी ने आ भरी। ये जगह मुझे बिल्कुल रास नहीं आ रही है, पता नहीं यहाँ कितने साल रहना पड़ेगा। वो तो अच्छा है जो यहाँ विंध्य क्लब है, थोड़ा मनोरंजन हो जाता है। आज क्लब में मीटिंग है, रविवार को आनंद मेला लगाना है, उसकी चर्चा होगी, जल्दी लौटने की कोशिश करूंगी।
कामाक्षी के क्लब गमन को चंद्रमा ने सुविधा की तरह देखा। अलमारी से पचास हजार रुपये निकाल लाया। लो जीजी, मेरी अलमारी में एक पुराना कोट टंगा है, उसकी अंदर वाली जेब में थोड़ा बहुत रुपया रखता हूँ। समझ लो वो कोट नहीं, मेरी ट्रेजरी है जिसका सुराग किसी को नहीं मिलता। रुपया लेते हुए ज्योति को लगा उसने अपनी हीनता बढ़ा ली है। बोली, बड़ी रकम है चंद्र, धीरे धीरे लौटा दूंगी। चंद्रमा को ज्योति दयनीय लगी। कैसे होते हैं रक्त संबंध और कैसे बदल जाती है व्याख्या। एक घर के कितने घर हो जाते हैं, कितने परिवार बन जाते हैं। प्राथमिकताएं अलग हो जाती हैं, आय अलग हो जाती है। बहनें अधिकार नहीं उधार मांगती हैं। ऐसी बड़ी भी नहीं है जीजी, तुम कर्ण को एडमिशन दिलाओ। कामाक्षी को मालूम है ना, कभी उसे पता चलेगा तो? वे झूठ भरोसेमंद होते हैं जो अच्छी नीयत से बोले जाते हैं। मालूम है, जल्दी लौटा दूंगी। थोड़ा थोड़ा बचाने का ज्योति भरसक प्रयत्न कर रही थी, पर एक मुश्त पचास हजार उसके लिए सचमुच बड़ी रकम थी। किश्तों में चुकाना उसे चंद्रमा की गरिमा के विपरीत लगता था। किश्तों में बार बार पैसा देने जाए तो कामाक्षी कहेगी, ज्योति जीजी डेढ़ घंटे की दूरी का बहुत फ़ायदा उठा रही हैं। लेकिन ये भी सोच सकती है कि जीजी ने पैसे हड़प लिए। ज्योति पूरी तरह असमंजस में। कामाक्षी के सेल पर कॉल किया। कामाक्षी, कर्ण की फीस ही इतनी है कि तुम्हारे पैसे नहीं लौटा पा रही हूँ। एक एफडी मैच्योर होने वाली है, जल्दी ही पैसे देने आऊँगी। कामाक्षी ने इस अनभिज्ञता का सामना चतुरता से किया। हाँ हाँ जीजी, चंद्र बता रहे थे आपको कर्ण की फीस के लिए पैसे दिए हैं। ज्योति के सिर से भार उतरा। नहीं जानती थी खुलासा कर कामाक्षी के तेवर को तीर की तरह तराश दिया है। कामाक्षी ने चंद्रमा को अभियुक्त की तरह देखा। ज्योति जीजी को कितना रुपया दिया है? पैसे को लेकर बेफिक्री रखने वाले चंद्रमा को सहसा याद ना आया। ज्योति जीजी को तारीख बताऊं? पहली बार दिया है। कितना? पचास हजार। बाकी बहनों को कब और कितना दिया है? बहनें आती ही कब हैं जो दूंगा। पैसा लड़ाई की जड़ होता है, मुझे रिश्तेदारी में लेन देन पसंद नहीं है। जीजी को बोलो पैसा लौटाएं, मेरा पैसा किसी को हजम नहीं होगा। एफडी परिपक्व होने पर ज्योति आई। कामाक्षी गिन लो। कामाक्षी दक्ष गणितज्ञ की भांति गिनने लगी। सुजान ननदिया ने भूल चूक जैसी चतुरता दिखाकर हजार दो हजार कम कर दिए हों तो चंद्रमा के समक्ष धूर्तता साबित हो जाएगी। चंद्रमा कामाक्षी की गणना देख रहा था। पैंसठ हजार। कामाक्षी के मुख पर लाभ पाने की चमक। रुपया रखने तेजी से शयन कक्ष में चली गई। चंद्रमा ने ज्योति की सदाशयता और कामाक्षी की धूर्तता देखी। ज्योति के सम्मुख कामाक्षी पर टिप्पणी करना उसे असभ्यता लग रही थी। कामाक्षी के जाते ही ज्योति से बोला, जीजी सूद दे रही हो, मैं तुम्हें सूदखोर लगता हूँ।
चंद्र, तुम मुझसे सोलह साल छोटे हो, मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं दिया। ये सूद नहीं है, छोटी सी भेंट है। जी जी, मैं जानता हूँ तुम्हारे लिए इतने रुपए इकट्ठा करना आसान नहीं रहा होगा। आता हूँ। भीतर जाता चंद्रमा ज्योति को विवश लगा। कामाक्षी रुपए सहेज कर इसी ओर चली आ रही थी। क्या है चंद्र? मैं देख रहा था तुम्हें रुपए गिनते हुए। जीजी को पंद्रह हजार वापस करो। करतूत उजागर हो गई, लेकिन कामाक्षी को निस्संकोच होकर यथार्थ का सामना करना आता है। पूरे वापस कर देती हूँ, समझ लूँगी खैरात में दे दिए। हम हर साल पच्चीस पचास हजार अपने दोनों बच्चों की बर्थडे पार्टी पर खर्च कर देते हैं। पंद्रह हजार तुम्हारी दो या तीन साड़ियों की कीमत होती है। उन साड़ियों को तुम दो चार बार से अधिक नहीं पहनती हो। जीजी से ब्याज? इसीलिए कहती हूँ ना, पैसा लड़ाई की जड़ होता है, लौटा देती हूँ। सिर्फ पंद्रह, जीजी पूरे नहीं लेंगी। कामाक्षी ने रुपए ज्योति के सामने रख दिए। चंद्र मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मैं नहीं लूँगी। भीतर से आते अस्पष्ट मंद स्वर, चंद्रमा का व्यथित मुख, कामाक्षी की खलबली देख ज्योति समझ गई उसने पैसा लेकर गुनाह किया, सूद देकर एक और गुनाह कर डाला। कामाक्षी, जीजी मैं जानती हूँ पैसा लड़ाई की जड़ होता है, आप भी जान लीजिए। किंकर्त विमूढ़ ज्योति, रात जबर गुजरी। सुबह चंद्रमा के जागने से पहले ही उसके बड़े बेटे को रुपए थमा ज्योति बस स्टैंड के लिए सरपट निकल गई। दिल भर आया, न बाबू रहे न अम्मा, न बिजावर का वो छोटा सा मकान जो पहले घर फिर मायका कहलाता था। कामाक्षी ने उस घर को बेचकर मायका खत्म कर दिया। ये भाई का घर, क्या अख्तियार, बड़ा गुनाह हुआ। स्मृतियां ना होती तो अच्छा होता, ना अम्मा याद आती, ना बाबू, ना बिजावर। अच्छी बात यह है स्मृतियां निर्दयी नहीं होती। जो घटित तकलीफ देता था स्मृतियां उसमें भी अपनत्व और संतोष ढूंढ लेती हैं। बाबू वैसे असहिष्णु नहीं लगते जैसे थे, अम्मा वैसी पक्षपाती नहीं लगती जैसी थीं। वो घर भुलाए नहीं भूलता जहाँ चारों बहनों ने बचपन की अटखेलियाँ नहीं की, आसमान को नज़र भर नहीं निहारा, धरती पर मजबूरी से पैर नहीं रखे। वक्त ने अच्छे दिन उनके खाते में नहीं डाले। विषमताओं से गुजरना उन्हें अजीब नहीं लगा, नहीं सोचा अजीब लगना चाहिए। एक एक कर चारों ब्याह दी गईं, अपना भाग्य लेकर रुखसत हो गईं। ज्योति ने जिस साल सोलह पूरे कर गृह विज्ञान विषय से ग्यारहवीं की परीक्षा दी थी, चंद्रमा का जन्म हुआ था। अम्मा, बाबूजी, आजी की तरह चारों बहनें डरी रहती थीं। वंशधर न हुआ तो घर में तड़ित गिरेगा। बहनें हर कहीं से भाई होने का आश्वासन चाहती थीं। ज्योति को किसी ने बताया था, छोटे बच्चे चूँकि शुद्ध आत्मा से बोलते हैं इसलिए कई बार उनका कहा भविष्यवाणी हो जाता है। ज्योति चार साल की नीति से पूछती, भाई होगा या बहन? बहन।
ज्योति उसके गाल नोच देती, ठीक से बता भाई। ज्योति उसके गाल चूम लेती, तुम्हारी पीठ पर भाई आएगा, तुम्हें आज ही भाग्यशाली कहेगी। अम्मा खाओ। जोड़ तोड़ वाली गृहस्थी से भिज्ञ अम्मा संकोच करती, इतना घी शक्कर बेकार कर दिया। अम्मा तुमको नहीं अपने भाई को खिला रही हूँ, खाएगा तभी ना चंदा मामा की तरह गोल मटोल गोरा होगा। चारों पुत्रियों के जनक बनकर असहिष्णु हो चले बाबू उदारता दिखाते, खाओ घी शक्कर ले आऊंगा। चंद्रमा के जन्म पर सचमुच बाबू खूब घी गुड़ मेवा लाए थे। उनके प्रौढ़ मुख पर वांछित पा लेने का आह्लाद छा गया था। अम्मा के भाव में लाल जनने का गौरव। आंखें साध पूरी होने पर भी उसी तरह भर आती थीं जैसे पूरी ना होने पर भरती हैं। आजी तृप्ति में भरकर उसी तरह रोने लगती थीं जिस तरह बहनों के होने पर अभाव में भरकर रोती थीं। अम्मा बाबू ने चंद्रमा को केंद्र में रखकर चारों बहनों को अपने आप बड़ी होने के लिए उपेक्षित छोड़ दिया। सबसे बड़ी होने का जुर्माना ज्योति को अधिक भरना पड़ा। ज्योति, पढ़ाई बहुत हो गई, अब अम्मा की मदद करो, उन्हें चंद्रमा की देखरेख करनी है। बाबू का आदेश सुन ज्योति ने फरियाद की, बाबू स्कूल से चार बजे आते ही मैं रसोई संभाल लेती थी कि दफ्तर से लौटकर तुम्हें चाय फिर खाना चाहिए, कॉलेज से आकर पूरा काम कर लूँगी। बाबू ने लड़कियों की ज़रूरी बात को संयम से सुनना कभी ज़रूरी माना ही नहीं। ज्योति, मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि तुम्हें कॉलेज में पढ़ा सकूं। बाबू दफ्तर से आते ही चंद्रमा को गोद में उठा लेते। लड़कियों की ज़रूरी बातें न सुनने वाले बाबू चंद्रमा से खूब संवाद करते। यद्यपि वो बातों को समझने योग्य नहीं हुआ था, उसके लिए छोटा हैट और जूते खरीदे। हैट और नए जूते पहनाकर साइकिल के डंडे में कसवा ली गई छोटी सीट पर उसे आरूढ़ कर सैर कराने ले जाते। ज्योति और कीर्ति रसोई संभालती, प्रीति और नीति चंद्रमा को मोहल्ले के छोटे पार्क में ले जाती। वो गोद से न उतरता, दोनों शिथिल हो जाती। अम्मा को बताती, अम्मा चंद्र बहुत भारी है, इसे गोद में उठाकर हम दोनों थक जाते हैं, खेल नहीं पाते। नलिनी नीति की सहेली का भाई बहुत हल्का है, वो आराम से उसे लिए फिरती है। अम्मा को चंद्रमा फूल कुमार लगता था। भारी है, नजर लगाओ। बहनों की चोटी खींचते हुए उनकी पीठ पर लटक कर उनका गला मसकते हुए, उन्हें घोड़ा बनाते हुए, पानी उलीच कर उन्हें गीला करते हुए, तमाम उपद्रव करते हुए चंद्रमा अम्मा बाबू को दुर्लभ सुख दे रहा था। आजी के प्राण पखेरु उड़ गए थे, अन्यथा वे भी सुख की भागी बनती। अधीन से दिखती बहनों ने मान लिया उन्हें एक दूसरे की संगति से ताकत पानी है। कॉलेज में पढ़ने की लालसा लिए ज्योति ने भरसक रसोई संभाल ली कि कीर्ति की पढ़ाई बाधित ना हो। खाली वक्त में ऊन सलाई, क्रोशिए, सुई से कुछ बना सिलकर अपने गृह विज्ञान को दोहरा लेती।
उसने कांच की रंग बिरंगी चूड़ियों के डेढ़ दो इंच लंबे टुकड़े तादाद में एकत्र कर रखे थे। दीप जलाकर लौ में दो टुकड़ों के सिरों को गर्म कर आपस में जोड़ते हुए, एक दूसरे में टुकड़े फंसाते हुए, लंबी रंग बिरंगी माला बनाते हुए बहनों को डराती। देखो, दिए की पीली लौ हरी हो रही है। हरी लौ के कारण मैं एक महीने के भीतर मर जाऊंगी। कीर्ति कुमला जाती, जीजी मत मरना, बाबू मेरी पढ़ाई छुड़ा देंगे, मैं रसोई में पक जाऊंगी। प्रीति पीली पड़ जाती, जीजी मत मरना, तुम अम्मा से हम लोगों के लिए थोड़ा बहुत लड़ लेती हो, हमारी एक नहीं सुनती। नीति निवेदन करती, जीजी मत मरना, मेरी इतनी अच्छी चोटी बना देती हो, अम्मा को चंद्र के तेल फुलेल से फुर्सत नहीं। ज्योति अभयदान देती, तुम लोग कहती हो तो नहीं मरूंगी। वैसे अम्मा बाबूजी से रोज़ कहती हैं, लड़कियां पहाड़ सी बढ़ रही हैं, दो तीन साल के अंतर में इनकी शादी करते रहो, बाबू मेरी शादी ढूंढ रहे हैं, कीर्ति तुम्हें रसोई में पकना पड़ेगा। ज्योति लंबी और सुंदर थी। 1975 के दौर में बिजावर जैसी छोटी जगह में अधिकतर लड़कियों को स्कूल के बाद नहीं पढ़ाया जाता था। उस लिहाज से अनपढ़ भी नहीं थी, लेकिन तीन वर्षीय जगत के जनक विधुर मंगल दीन से ज्योति का ब्याह कर बाबू ने संकेत दे दिया, दो तीन साल के अंतर पर लड़कियों को ठिकाने लगाते चलना कितना ज़रूरी है। ज्योति जानती थी बाबू उसकी याचना संयम से नहीं सुनेंगे, लेकिन की, बाबू एक बच्चे के बाप से शादी नहीं करूंगी। बाबू ने उसके फेवरेट हीरो नवीन निश्चल को लपेटे में लिया। तुम्हें नवीन निश्चल चाहिए, मैं दहेज कहाँ से लाऊं? ज्योति नहीं जानती अम्मा ने दिलासा दी या भर्त्सना की। ज्योति तुम सबसे बड़ी हो, हमारी हैसियत को नहीं समझोगी तो कैसे होगा? ज्योति समझ गई उसे एक अपकर्ष से दूसरे अपकर्ष की ओर गमन करना है। तिलक चूंकि भाई चढ़ाता है, पाँच साल का चंद्रमा बाबू के साथ तिलक लेकर मंगलदीन के घर गया था। औरतों ने चंद्रमा से परिहास किया, चंद्रमा तुम जगत के मामा हो। मैं इसका मामा नहीं चंदा मामा हूँ। औरतें ठिलठिलाने लगीं। चंद्रमा यूं रोया कि चौक में बैठकर तिलक चढ़ाने को तैयार न हुआ। बाबू ने नेकचार किया। बहनों को स्तब्ध छोड़कर विदा हुई ज्योति बिजावर कम ही आ पाती थी। जब भी आती चंद्रमा उसके साथ मिलनसार नहीं होता था। तीनों बहनों की तरह उसे धमकाता भी नहीं था। इतना छोटा था कि ज्योति उसे बहन नहीं ऐसा अतिथि लगती थी जिसके सामने संकोच या सभ्यता दिखानी चाहिए। ज्योति के समक्ष वो झिझका हुआ बच्चा बना रहता। बहनें गाथा बताती, जीजी चंद्र दिन भर घर से बाहर भागता है, एक कटखना कुत्ता इसके पीछे पड़ गया था, हम तीनों ने इसे हाथों में लेकर खूब ऊपर उठा लिया, वरना इसे काट ही लेता। देखो ना प्रीति को कैसे काटा है, बेचारी के पेट में चौदह इंजेक्शन लगे। इतने पर भी अम्मा ताड़ना दे रही थी, कुत्ता चंद्र को काट लेता तो मैं तुम तीनों को घर में घुसने न देती।
जीजी, बाबू खूब बीमार थे, डेढ़ दो महीने बिस्तर पकड़े रहे। अम्मा बोली, बाबू की खूब सेवा करो, उन्हें कुछ हो ना जाए। चंद्र अभी बहुत छोटा है, उसे बहुत पढ़ना है। जीजी, चंद्र बहुत लंबा होता जा रहा है, मेरे और उसके पैरों का नाप एक जैसा हो गया है। बाबू उसके लिए नए जूते लाते रहते हैं, मैं उसके पुराने शूज़ पहन लेती हूँ। नीति तो चंद्र की पुरानी टी शर्ट जीन्स इतना पहनती है कि जनाने कपड़े पहनना भूलती जा रही है। जी जी, हम लोग बाबू के सामने ज़ोर से नहीं हंस सकते, देर तक बाहर नहीं रह सकते, सहेलियों को नहीं बुला सकते। इस घर में पैदा ज़रूर हुए हैं पर कुछ नहीं कर सकते। जीजी, चंद्र को अपने दोस्तों को घर लाने में शर्म आती है, कहता है घर छोटा है, अम्मा बिल्कुल फैशन नहीं जानती, अम्मा से इसकी करतूतें बताओ तो कहती हैं छोटा है, ना समझ है। स्थिति का लाभ ले चंद्रमा ना समझ बना रहा, लेकिन पढ़ाई में श्रेष्ठ था। दूसरे प्रयास में डायरेक्ट आयकर अधिकारी बनकर उसने श्रेष्ठता सिद्ध की। एक धन कुबेर ने अपनी दर्शना दुहिता कामाक्षी के लिए उसे पंजीकृत कर लिया। पंजीकरण पर बाबू को चकाचौंध होना ही था। मेरा घर द्वार मामूली है, यूं जानिए गुदड़ी में लाल पैदा हो गया है। धन कुबेर संतुष्ट हुए, यही चाहिए, घर गुदड़ी, लड़का लाल हो। गुदड़ी को लेकर मैं चंद्रमा को इतना लज्जित कर दूंगा कि वो गुदड़ी में आने से कतराएगा। प्रत्यक्षतः बोले, जी हाँ जी हाँ, घर द्वार महत्व नहीं रखता, आपने चंद्रमा को जो आचार व्यवहार सिखाया है वो महत्वपूर्ण है। बाबू उत्कर्ष पर, चंद्र इतना बड़ा ऑफिसर बना, जानिए उसकी बहनों, माँ और मेरी प्रार्थना सफल हुई। प्रार्थना सफल हुई, पर मैं उसके और उसकी बहनों के असमान स्तर में इतनी असमानता ले आऊँगा कि वे चंद्रमा से दूरी बना लेंगी या अदब से बात करेंगी। जी हाँ जी हाँ, सबके आशीर्वाद से ही कामयाबी मिलती है। बाबू ने समृद्ध दहेज लेने का मनोरथ बताया। मेरी बेटियों को चंद्र के विवाह का बड़ा उत्साह है, कहती हैं खूब नेक लेंगी। एक बार ही तो देना है, दे दूंगा और चंद्रमा को हथिया लूंगा। जी हाँ जी हाँ, यादगार शादी करूंगा। धन कुबेर की योजना सफल रही। दमदार दहेज लेकर आई कामाक्षी पहले दूसरे प्रवास में अदब दिखाकर बागडोर हथियाने में दत्त हो गई। सास की पेटी में आई सात कीमती साड़ियाँ और भारी स्वर्ण जंजीर पर मुग्ध हुई अम्मा ने कामाक्षी को गृह लक्ष्मी की पदवी पर बैठा दिया। गर्भवती हुई कामाक्षी के मोबाइल पर अम्मा स्मरण कराती भिगोए बादाम के साथ दूध का नित्य सेवन करे, लड़का होगा सुंदर होगा। धन कुबेर के बेमिसाल घर में जन्मे पोते की सूचना पाकर अम्मा के बहु प्रेम ने काफ़ी जोर मारा। चारों बहनों को फ़ोन कॉल कर खूब प्रचारित किया। कामाक्षी ने कुल बदल दिया। आजी के पांच लड़कियों के बाद बाबू हुए, मेरे तुम चारों के बाद चंद्र हुआ।
बाबू तत्पश्चात अम्मा के बैकुंठ जाते ही बागडोर कामाक्षी ने लपक ली। नीति स्कूल मास्टर पति के साथ बिजावर में रहती है। बाबू के न रहने पर अक्सर अम्मा के पास चली जाती, उनके ज़रूरी काम कर देती। अकेलापन बिता रही अम्मा को नीति इतनी अपनी लगने लगी जितनी कभी नहीं लगी। बहनों को वो छोटा घर अपना कभी नहीं लगा। फिर भी चारों कंघी कर टूटे हुए बालों को समेट कर गांठ बाँध कर फेंकती थीं कि अम्मा के मतानुसार बाल इधर उधर उड़े तो मायका उड़ जाता है। मायका नहीं उड़ा, बिक गया। झिझक थी, फिर भी नीति ने कहा, चंद्र क्यों बेचते हो? बाबू ने एक एक पैसा जोड़ कर ये मकान खरीदा था। मैं किराए के मकान में रहती हूँ, यहाँ रहूँ तो किराया बचेगा, बिजली पानी का बिल जमा कर दूँगी। तुम या जीजी लोग कभी आएंगी तो घर साफ सुथरा मिलेगा। रिटायर होकर आओगे तब तक मैं अपना छोटा मोटा मकान बनवा लूँगी। पैसे की फिक्र न करने वाले चंद्रमा को प्रस्ताव अच्छा लगा। ठीक तो है, लेकिन कामाक्षी लाभ हानि को परखना जानती थी। नीति जीजी, अम्मा थी इसलिए हम लोग आते थे, अब नहीं आएंगे। चंद्र के रिटायरमेंट को अभी लंबा समय है। वैसे भी बिजावर जैसी छोटी जगह में बसने का मतलब नहीं, भोपाल में बसेंगे। अच्छा खरीदार मिलते ही बेचना है। मुझे दे दो, धीरे धीरे पैसा चुका दूंगी। उस घर में नीति का जन्म सिद्ध पांचवा हिस्सा था। साल में एक बार चारों बहनें वहाँ एकत्र हो एक दूसरे की कुशल क्षेम जान लेती थीं। अच्छे दिन नहीं बिताए पर जन्म स्थल से स्वाभाविक लगाव जुड़ाव होता है। मकान बिक जाएगा जैसा ख्याल नीति को भावुक कर रहा था, लेकिन कामाक्षी ने प्रमुखता नहीं दी। जीजी, पैसा लड़ाई की जड़ होता है, रिश्ते बिगड़ते हैं। आप कब तक पैसा चुकाओगी और मैं कब तक याद दिलाऊंगी? वैसे भी इस घर में है क्या, इतना कमज़ोर है कि किसी दिन भी धसक जाएगा। जैसा भी है, हम बहनों का मायका है, बिक जाएगा तो मायका नहीं रहेगा। यही चाहती हूँ न रहे। जीजी आप इमोशनल हो रही हो। मायका बिक गया, वो सूत्र खत्म हो गया जो बताता था कि वे लोग कभी एक दूसरे के समीप थे। वो अवसर फिर नहीं आया जब सभी भाई बहन एक छत के नीचे एकत्र हुए हों। अपने परिवार, अपने घर, अपनी प्राथमिकताएं। चंद्रमा समीपवर्ती जनपद में पदस्थ हुआ तब ज्योति को लगा उसे मुद्दत से नहीं देखा है। एक दो बार उसके घर गई, फिर पैंसठ हजार रुपयों ने ऐसा व्यू रच डाला कि उस तक पहुंचना दुष्कर हो गया। अब ये नोटबंदी, तीस दिसंबर तक पुराने नोट अपने बैंक खाते में जमा किए जा सकते हैं। ढाई लाख तक जमा की गई राशि को लेकर पूछताछ नहीं होगी। ज्योति को चंद्रमा की फिक्र है। उसने बहनों से बात की, सबसे पहले कीर्ति से की। कीर्ति ने बेरुखी दिखा दी। जीजी, चंद्र की क्या फिक्र करें, वो बहुत बदल गया है।
कीर्ति, मुझे वो बदला हुआ नहीं मजबूर लगता है, बल्कि सताया हुआ लगता है। कामाक्षी के ठाठ देखकर शुरू में उससे दब गया। कामाक्षी को उसको दबाने की दीवानगी हो गई और फिर वही नहीं बदला है, सब कुछ बदल गया है। हम भी बदले हैं, हम लोग अब वे बहनें नहीं हैं जो एक दो रुपयों का आपस में हिसाब मांगती थी, न देने पर लड़ती और धमकाती थी। कामाक्षी पर उसका जोर नहीं चलता, लेकिन दिल का अच्छा है, हमारा छोटा भाई है, उसकी फिक्र हमें करनी चाहिए। ठीक है जीजी, तुम चंद्र से बात कर लो, जो बन पड़ेगा मदद करूंगी। कीर्ति और प्रीति ने सहायता का वचन दिया, पर चंद्रमा के घर जाने को सहमत नहीं हुई। लेकिन नीति ज्योति के आग्रह को नहीं टाल पाई। उनका आना कामाक्षी को सामूहिक आक्रमण की तरह लग रहा था। लूटने आ रही हैं, कहा था चंद्र, एक को उधार दोगे तो बाकी बहनों को हौसला मिलेगा। नीति जीजी मकान पर कब्जा करना चाहती थी, नहीं कर पाई, अब होड़ कर रही होंगी। ज्योति जीजी को उधार मिल सकता है तो उन्हें क्यों नहीं। दिनों बाद एक साथ दो बहनों का आना चंद्रमा को सांत्वना की तरह लग रहा था। उसने कामाक्षी की निंदा करते हुए कहा, उधार लेती हैं तो तुमको सूद सहित वापस भी करती हैं। अभी आई नहीं है, लेकिन तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगाने लगे, इसीलिए मैं रिश्तेदारों से मेलजोल नहीं रखती हूँ। मेरे घर की शांति चौपट हो जाती है। नोटबंदी के कारण वैसे भी चौपट हो गई है। पता नहीं तुम्हें कितना पैसा चाहिए। तिजोरी में भरे नोटों के बंडलों को आग लगा दो या कुएं में फेंक दो, जो जी में आए करो। तुम्हारी बहनें उधारी लेने आ रही हैं, उन्हें दे देना, अपना बैंक खाता भर लेंगी। दोनों बहनों को देखकर चंद्रमा ने शिथिलता को छिपाने की कोशिश की, लेकिन ज्योति ने भांप लिया वो शिथिल है। ज्योति की समझ में न आता था अपने और नीति के आगमन का क्या कारण बताए। नीति कुछ बोलेगी नहीं, वो सहायक के तौर पर आई है, कारण ज्योति को ही बताना होगा। उसने एहतियात से बात शुरू की। चंद्र, अचानक ये नोटबंदी? हाँ जीजी, समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ। न्यूज़ सुनकर तुमसे बातें करना चाहती थी, पर फ़ोन पर पूछना ठीक नहीं लगा। घर में बहुत पैसा तो नहीं रखे हो? है, समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ। इसीलिए आई हूँ चंद्र, मैंने सभी बहनों से बात की है। तुम तो जानते हो हम लोगों के पास बहुत पैसा कभी नहीं रहा, लेकिन हम बहनों के, बहनोइयों के, बच्चों के मिलाकर बैंक खाते बहुत हैं। ठीक समझो तो हम लोग अपने अपने खाते में थोड़ा बहुत जमा कर देंगे, धीरे धीरे निकाल कर नई करेंसी तुम्हें लौटा देंगे। चंद्रमा ने ज्योति को संबल की तरह देखा। मेरे कारण तुम लोग रिस्क क्यों लोगी? बैंक में पूछताछ हो सकती है। चंद्र, तुम मुझे आज भी वही छोटे बच्चे लगते हो जिसे हम बहनें अपने हिस्से की बर्फ़ी या कुल्फ़ी दे देते थे। तुम्हारी फ़िक्र होती है, लिमिट के भीतर ही जमा करेंगे, पूछा जाएगा तो हमारे पास कारण है। मैं कच्चे मकान को पक्का कराने के लिए पैसे जोड़ रही थी। नीति को मकान खरीदना है, कीर्ति की बेटी की शादी तय है, प्रीति के दो बेटे बाहर पढ़ रहे हैं, मैनेज हो जाएगा। लेकिन जीजी, चंद्रमा झिझक रहा था। कामाक्षी ने ज्योति और नीति को संदिग्ध की तरह देखा। खूब सुन रही है, नोटबंदी में लोग खूब लाभ कमा रहे हैं। बीस पच्चीस प्रतिशत कमीशन पर संपन्न वर्ग के पैसे अपने विपन्न खातों में डाल रहे हैं। पाँच सौ रुपया दिहाड़ी पर मजदूर संपन्न वर्ग के बड़े नोटों को नई मुद्रा में बदलने के लिए दिन भर बैंक के सामने कतार में लगे रहे कि मजदूरी करने पर तीन सौ रुपया मिलता है, यहाँ पाँच सौ रुपया मिल रहा है। जान पड़ता है चारों ननद रानियाँ रुपया हड़प कर अपना दारिद्र्य खत्म करना चाहती हैं, लेकिन इन्हें नहीं देगी तो इतना रुपया खोटा हो जाएगा। चंद्रमा की सरकारी नौकरी है, खाते में रकम डालने की निर्धारित सीमा है, जांच हो गई तो जीवन भर की अमीरी फना हो जाएगी। अब ये दोनों पूरा न हड़प लें, इस हेतु इन्हें कुछ प्रतिशत कमीशन का लोभ देना उचित होगा। चंद्रमा को तो बहनों की हिफाजत दिख रही है, उन्हें जोखिम में नहीं डालना चाहता, कुछ सोचना होगा। कामाक्षी के भाव में अपने दुर्व्यवहार का प्रायश्चित नहीं था, फिर भी वो नम्रता थी जो बिजावर में प्रारंभिक दो विजिट में दिखी थी। ज्योति जीजी, जानती हूँ आप लोग हमारी फिक्र करती हैं, दस बीस जो भी ठीक लगे अपना परसेंटेज ले लेना। चंद्रमा ने कामाक्षी को देखा, ये तुच्छ बात ही करेगी। ज्योति जानती थी कामाक्षी से अच्छे व्यवहार की उम्मीद करना व्यर्थ है, अतः चुप रही। नीति ने प्रतिक्रिया दी, कामाक्षी, हम लोग ब्याज वसूलने, मतलब कमीशन को ब्याज कहा, ब्याज वसूलने नहीं, चंद्र की मदद करने आए हैं। कामाक्षी नहले पर दहला मारना चाहती थी कि ब्याज क्या मूल हजम कर लोगी, पर मौका नाजुक था। नीति जीजी बुरा न माने, मेरा ये मतलब नहीं है। चंद्र तब से तनाव में है, आप लोग आई हैं इसलिए थोड़ा नॉर्मल दिख रहे हैं। बड़ी रकम लेकर बस से जाना सुरक्षित नहीं है। ड्राइवर आपको बिजावर छोड़ते हुए ज्योति जीजी को उनके घर पहुंचा आएगा। और ये तारीख। वक्त लगा, लेकिन सभी बहनों ने खातों से थोड़ी थोड़ी रकम निकालकर चंद्रमा की कुल रकम को नई मुद्रा में बदल दिया। पैसा ज्योति के पास एकत्र किया गया। ज्योति ने मोबाइल पर चंद्रमा को सूचित किया, काम हो गया, कब आ जाऊं? जीजी जब आना चाहो आ जाओ। मोबाइल कामाक्षी ने लगभग झपट लिया। जीजी इतना पैसा लेकर बस में ना आए, ड्राइवर भेज रही हूँ कल सुबह। अभी आप सुन रहे थे सुषमा मुनीन्द्र जी की लिखी हुई कहानी नेह और नाते। बहनों का निस्वार्थ प्रेम मन को भिगो गया। आशा है आपको भी कहानी पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।